ओम शांति। अक्टूबर महीने के Patrapushp में आज हम सुनेंगे हमारी परम आदरणीय दादी जानकी जी के अमृत वचन। और दादी जी ने आज की क्लास जो कराई है उसका टॉपिक है रिलेशन के साथ साथ परमात्मा से ठीक कनेक्शन हो। रिलेशन के साथ साथ परमात्मा के साथ ठीक कनेक्शन हो, तब उसके अंत को जान सकते हैं। ये क्लास है 1 सितंबर 2006 का। दादी जी कहती हैं, बाबा ने सिखाया है मुरली सुनने के बाद मुरली रिवाइज करनी चाहिए। शुरू शुरू में दादियों को बाबा ने यही अभ्यास कराया, मुरली सुनी और फिर एकांत में जाकर उसको मनन चिंतन करना। मुरली सुनने के बाद बाबा हमको पैदल लेकर जाता था। अगर कोई सेवा है तो भी कम से कम 10 मिनट शांत में रहे, मुरली को रिवाइज करके फिर सेवा में लगो। मान लो कारोबार में जाना भी हो, पर दादी जी कह रही है बाबा ये सिखाता था कम से कम 10 मिनट अपने लिए एकांत में बैठो, मुरली को चिंतन करो, रिवाइज करो, फिर सेवा में जाओ। जिसको रिवाइज करने का रस बैठा है वो कार्य करते भी मीठे बाबा के बोल जो सुने हैं उन्हें अंदर से भूलते नहीं हैं, याद नहीं करने पड़ते। जिसको और बातें याद करनी पड़ती है उन्हें बाबा की याद भूल जाती है। अटपटी बातें, खटपटी बातें याद रहती है। बाबा की मुरली तो बुद्धि से खिसक जाएगी, अटपटी खटपटी बातें याद रहेगी। कई हैं जो ऐसी चटपटी बातें करते हैं जो सबको अपनी तरफ खींच लेते हैं। खटपटी बातें जिनका कोई अर्थ नहीं, ऐसी बातों में अपना कितना समय गंवाते हैं, ये अपने आप से पूछो। जिसको मीठे बाबा की बातें दिल में अच्छी लगती है उनके सामने ये बातें कोई करेगा नहीं, ये अनुभव है। हमेशा आकर्षण और उलझन में रहने वालों के आगे ये बातें आती है। जिनको आकर्षण होती है ना चारों तरफ की, या कोई ना कोई बातों के उलझनों में विस्तार में लगे रहते हैं, उनके सामने ही ये अटपटी खटपटी चटपटी बातें आती है। इसीलिए बाबा कहते हैं संभालो अपने आप को। रोज सुबह अमृत वेले यहाँ आने के पहले बाबा की ऐसी मीठी बातें, नई बातें याद करो तो अमृत वेले नींद नहीं आएगी। रमणीक बातें, हर्षित मुख बनाने वाली बातें याद करो। रोज बाबा कितनी सुंदर सुंदर मीठी मीठी बातें मुरली में सुनाता है, वो रिवाइज करो, उन्हें याद करो।
अभी हम छोटे बच्चे नहीं हैं। छोटे हैं माना अभी बाबा की बातों को धारण करने में छोटे हैं, माना बेबी बुद्धि। उन्हें अच्छा लगता है पर कर नहीं पाते, उसको कहेंगे बेबी बुद्धि। दूसरे हैं बुद्धू, बुद्धि से काम नहीं लेते। बाबा दिव्य बुद्धि दाता है, राइट रॉन्ग, सच झूठ बाबा सब स्पष्ट सुना देता है। तो ना बेबी बुद्धि बनना है ना बुद्धू बनना है, हमें दिव्य बुद्धिवान बनना है। ये बातें जीवन में सदा है तो कोई बात कठिन नहीं है। बात आई, बात चली गई, हम तो बाबा के पास बैठ गए। बाबा हमारा गाइड है। भले कोई पावन बन रहा है लेकिन उनका कोई गाइड नहीं है। बाबा तो हमारा गाइड है। पहली बात बाबा के बने हैं। अगर भूले करेंगे तो बाबा कहते हैं एडॉप्शन रद्द हो जाएगी। भूल करते रहेंगे तो बाबा ने हमें जो एडॉप्शन की है वो खत्म, फिनिश। भले बाबा के चुनके कहाँ कहाँ से लाए हैं, पर ऐसी बुद्धि बदल जाती है जो बाबा भी दिल से नहीं निकलता। एक दिल से जो बाबा शब्द निकलना चाहिए, दिल के प्यार से, वो बाबा कहते नहीं निकलता। दिल में कुछ और बात है। मुख्य पहली बात है, दिल से बाबा तभी निकलता जब कोई भी बात सुनते देखते ना देखो। इस बात को अंडरलाइन करेंगे। दिल से बाबा शब्द तभी निकलता है जब कोई बात सुनते देखते भी ना देखो। सी फादर, फॉलो फादर, ये बात मुझे कभी भूली ही नहीं। जानकी दादी अपनी बात सुना रही है। सी फादर और फॉलो फादर, ये जीवन भर मैंने याद रखा, कभी नहीं भूला। हर एक अंदर जाकर देखे कि मैं दिन में कितना बार बाबा को देखती हूँ, बाबा के सिवाय और किसी को तो नहीं देखती हूँ। कितनी गहरी बात है, बाबा के सिवाय और किसको तो नहीं देखती हूँ। फिर बाबा कहते हैं बच्चे, जो कुछ बात हुई ड्रामा फिनिश, इसने रॉन्ग किया, इसने राइट किया, तुमको ये चिंतन करने के लिए किसने कहा है? बुरा किया या अच्छा किया, तुम्हारा क्या जाता है? इसको ऐसा करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था, ये राइट है, ये रॉन्ग है, गलत है, सही है, ये सब चिंतन करने का बाबा कहते किसने ठेका दिया तुमको? बुरा किया या अच्छा किया, तुम्हारा क्या जाता है? इसी चिंतन में मैं मरूं तो मेरा क्या हाल होगा?
ये ध्यान रखना चाहिए, खराब चिंतन में रहने की आदत है तो जब वो मरेगा तो उसके चिंतन में वही आएगी, क्योंकि मरने की तैयारी हम पहले से कर रहे हैं। तो व्यर्थ चिंतन में जो रहते हैं वो समझ जाएं, अंत गति में वही मेरे चिंतन में आएगा। क्या आएगा? सारा जीवन जो किया व्यर्थ, नेगेटिव, वही अंत समय आएगा। इसलिए प्रभु चिंतन में जो मरे वो वैकुंठ रस पाए। जिसको वैकुंठ याद होगा वही वाया परम धाम, शांति धाम, सुख धाम जा सकेंगे। राज्य पद तो पीछे मिलेगा, लेकिन अधिकारीपन का नशा अभी से है। अंदर से निरहंकारी और अधिकारी है। जितनी सत्यता है उतनी ही नम्रता है। परमात्मा बाप ने सत्यनारायण की कथा सुनाकर मेरे में कूट कूट कर सत्यता भर दी है। ब्रह्मा सो नारायण कैसे बना? सत्यता की शक्ति को धारण करके। तो ऐसे राज्य में आने के हम भी लायक बन जाएं। सत्यता भी हो, नम्रता भी हो, है ना, निर्माणता भी हो। एक दो जन्म पीछे आए तो भी मजा नहीं है। 21 जन्मों की राजाई भी उन्हों को मिलेगी जो 84 जन्मों का ख्याल करेंगे। जो 84 जन्मों का ख्याल नहीं करते वो राज्य पद नहीं पाते। 84वां जन्म हमारा अंतिम जन्म है। बार बार ये बात याद नहीं रहेगी तो पुराने जन्मों का हिसाब किताब पकड़कर बैठ जाएगा, फिर उसी अनुसार चलते रहेंगे। तो क्या याद रखना है, ये 84वां हमारा अंतिम जन्म है। शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा को याद दिलाया, बच्चे ये तुम्हारा 84वां जन्म अंतिम जन्म है। और बाबा ने झट स्वीकार कर लिया। एक सेकंड में बाबा ने स्वीकार किया और अपने आप को झाटकू बना दिया, समर्पित हो गया। कोई कोई है जिनको ये याद रहता है कि हमारा ये अंतिम जन्म है, मेरा मेरा छुड़ाने वाला बाबा है। ऐसी बातें स्मृति में ना रही, बाकी बातें बुद्धि में रखे तो बुद्धि योग नहीं लगेगा। याद ऐसी हो जो फरियाद ना करना पड़े। याद उसको करें जो मीठा बनाता है। योगी माना न सिर्फ रिलेशन बाबा के साथ है, पर कनेक्शन भी बाबा के साथ है। रिलेशन में तो हमने मम्मा बाबा टीचर सब कह दिया, पर कनेक्शन जैसे है ही नहीं। जिसका उसके साथ कनेक्शन है वह उसके सारे अंत को जानता है, क्योंकि कनेक्शन गहरा है।
ड्रामा की समझ और कोई संकल्प की उत्पत्ति करने नहीं देती। बाबा ने कहा है ना, तुम्हारा क्या जाता है? कई आत्माओं को निश्चय नहीं बैठा है कि अभी विनाश आया कि आया। पूछेंगे, कितना समय अभी पड़ा है? तो विनाश काले प्रीत बुद्धि हो नहीं सकते। बाबा ने पहले आते ही बताया, विनाश काल है। विनाश काल को सामने रख हम बच्चों को अपना बनाया। सतयुग की स्थापना शुरू की। बच्चे स्थापना के बिगर विनाश कैसे होगा? होगा जरूर, ये पहले से बता देता हूँ। ये बात जिसकी बुद्धि में ठीक तरह से नहीं बैठी है, वो प्रश्न पूछते रहेंगे, विनाश कब होगा? लेकिन विनाश तो हुआ ही पड़ा है। विनाश काले प्रीत बुद्धि विजयंती, तो सदा ही विजय साथ में है। बाबा की इन बातों को जानने मानने वाला सी फादर फॉलो फादर करते बाप समान बनते हैं और कोई बात मन में नहीं, तो बुद्धि शांत श्रेष्ठ हो जाती है। फिर ऑटोमेटिक बाबा उनसे ऐसे कर्म कराएगा जिससे अनेक आत्माओं का कल्याण हो जाता है। हम न्यारे रहें, साक्षी रहें, तो बाबा का प्यार अनेक आत्माओं की सेवा कराता है। न्यारे प्यारे साक्षी होकर रहें तो आपे ही बाबा हमारे द्वारा अनेक आत्माओं की सेवा, अनेकों का कल्याण कराता है। फिर बाबा के साथ का अनुभव अनेक आत्माओं को भी अनुभव कराएगा। तो ये है अंतमते सुगति, हमारी अवस्था कैसी हो और उस अवस्था को रखकर हम अनेकों का कल्याण कैसे करें। ये दादी जी ने हमें बहुत सुंदर मधुर शिक्षाएं दी। अच्छा, ओम शांति।